हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपकी सेकंड यूनिट को 20 टू 25 मिनट्स में ही कंप्लीट करा दूंगी विद PDF notes. तो हमारी सेकंड यूनिट का नाम है Entrepreneurial Idea and Innovation. तो Innovation क्या होता है? सबसे पहले टॉपिक है हमारा Innovation. Innovation एक प्रोसेस होता है जिसमें हम क्या करते हैं, कुछ पुराने प्रोडक्ट को कुछ नए आइडियाज का यूज करके इम्प्रूव करते हैं या फिर कुछ बेटर बनाते हैं, जिससे कि हमारी लाइफ क्या हो जाए और थोड़ी ईजी हो जाए और वो कुछ ज़्यादा यूजफुल हो जाए। ठीक है, प्रोडक्ट फॉर एग्जाम्पल के लिए स्मार्टफोन्स है। स्मार्टफोन्स में क्या होता है, हमारे सारे फंक्शंस होते हैं उसमें, वो कंबाइन करता है एक फ़ोन के फंक्शन को, कंप्यूटर के फंक्शन को, कैमरे को, हमारी सब चीज़ें एक ही डिवाइस में अवेलेबल होती है। दूसरा टॉपिक है हमारा importance of innovation. What is the importance of innovation? हम सबको पता है Innovation क्या करता है, इंप्रूव करता है प्रोडक्ट्स को, सॉल्व करता है मार्केट में जितनी भी हमारी प्रॉब्लम्स हैं उन सबको, और कॉम्पिटिटर्स जो होते हैं हमारे उनको एक कंपटीशन देता है कि हम एक बेटर प्रोडक्ट बना रहे हैं, तो उनको भी लगता है कि यार अब तो मार्केट में और अच्छे प्रोडक्ट्स आ रहे हैं तो मुझे और बेटर बनाना है। तो एक कंपटीशन की जो एक फीलिंग होती है ना, वो हमारे अंदर एक जगह के रखता है बिल्कुल क्या भाई यार कंपटीशन तो चल ही रहा है मार्केट में। हमारा तीसरा टॉपिक है the role of innovation. Role of innovation क्या होता है, वो ही कॉम्पिटी कॉम्पिटिटिवनेस बनाए रखता है, वो एक क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करता है, एफिशिएंसी क्रिएट करता है, फॉस्टर ग्रोथ करता है और न्यू मार्केट लेके आता है, न्यू ट्रेंड्स लेके आता है मार्केट के अंदर। Types of innovation, innovation के टाइप्स क्या होता है? Innovation के बेसिकली फोर टाइप्स होते हैं। सबसे पहला है हमारा इंक्रीमेंटल Innovation. इंक्रीमेंटल Innovation में क्या करते हैं, हम एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स के अंदर ना कुछ सर्विसेज को चेंज कर देते हैं, कुछ इंप्रूवमेंट्स ला देते हैं। फॉर एग्जांपल के लिए तो क्या करते हैं, कोई भी फ़ोन है हमारा, पहले क्या करा हमारे फ़ोन ने 48 मेगापिक्सल का कैमरा दिया, उसके कुछ टाइम बाद, कुछ मंथ बाद उन्होंने दोबारा से अपना फ़ोन लॉन्च करा और इस बार उन्होंने 50 मेगापिक्सल का कैमरा दिया। तो उन्होंने क्या करा, थोड़ा सा अपग्रेडेशन किया, थोड़ा सा अपडेट किया कुछ फीचर्स को, इसको हम क्या बोलते हैं, इंक्रीमेंटल Innovation बोलते हैं। दूसरा टाइप हमारा है डिसरप्टिव Innovation. डिसरप्टिव Innovation में क्या होता है, जो भी हमारी न्यू टेक्नोलॉजीज का हम यूज़ करते हैं अपनी एग्जिस्टिंग मार्केट में, जैसे कि हमारे पहले केबल टीवी आते थे, उसमें हमने क्या, आप कैसे स्मार्ट टीवी आने लगे, नेटफ्लिक्स भी एक्सट्रीम होने लगा उसमें, और बहुत सारी चीज़ें हमारी ऐसे ही चलने लगी। पहले हम वो केबल वाले टीवी आते थे, जब लाइट बहुत ज़्यादा बारिश पड़ती थी, लाइट वो लाइट में प्रॉब्लम होती थी तो हमारा केबल टीवी चल ही नहीं पाता था, ठीक है ना, अब तो सब चल जाता है। आर्किटेक्चरल Innovation, आर्किटेक्चरल Innovation में क्या होता है, हम क्या करते हैं, कुछ चेंजेस ला देते हैं किसी भी प्रोडक्ट में, जैसे कि आ, हमारी कोई नई टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हैं, ठीक है, कुछ नया आर्किटेक्चर देते हैं, कुछ नई फॉर्म देते हैं, नई डिज़ाइंस इंप्लीमेंट करते हैं अपने पुराने ही किसी प्रोडक्ट के ऊपर, इनो आ, क्या करते हैं, इन इम्प्रूवमेंट्स करते हैं उसके अंदर बहुत ज़्यादा।
जैसे कि एग्जाम्पल हो सकता है हमारा ड्रोन टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं कि हमारे जो गुड्स है वो कैसे ट्रांसपोर्ट होते हैं, ठीक है। अगला हमारा फोर टाइप मतलब फोर्थ टाइप है इसका रेडिकल Innovation. रेडिकल Innovation में हम क्या करते हैं, इंटायरली न्यू इंडस्ट्रीज, मतलब कि क्या करते हैं, बिल्कुल ही नए Innovation करते हैं, कुछ नया क्रिएट करते हैं। जैसे कि इसका एक एग्जांपल मेरे दिमाग में बहुत अच्छा आ रहा है, जैसे कि पहले अब हमारी पेट्रोल वाली गाड़ियाँ चलती थी, पेट्रोल वाली कार्स चलती थी, जिससे पॉल्यूशन भी बहुत होता है, वाई स्मोक भी इतनी आती है। तो अब क्या कर रहा है, अब नया ट्रेंड चल रहा है किसकी, ईवीज का, ठीक है ना, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का, इलेक्ट्रिक कार्स का। तो भी एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल हो जाएगा। बाकी हमें पता ही है, अ, इंटरनेट है, इंटरनेट जब से हमारा इन्वेंट हुआ है तो बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत ईजीली हो रही है, communication, business, information sharing globally हम कैसे भी कर सकते हैं, बहुत ईजी हो जाता है। अगला हमारा टॉपिक है Entrepreneurial Idea Generation. ये इंपॉर्टेंट है, आप नोट्स ना, मैं इसलिए बोलती हूँ आप नोट्स ना डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगी तो आप बहुत ईजीली उसको मार्क कर सकते हैं। ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है, ठीक है ना, ये आता रहता है एग्जाम्स में, तो आप इसको अभी इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए, ठीक है। तो Entrepreneurial Idea Generation का मतलब क्या होता है कि बिजनेस के आइडियाज़ को हम क्या करते हैं, बिजनेस के आइडियाज़ को यूज़ करते हैं और उनको क्या करते हैं, बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ को देखते हैं और सॉल्यूशंस को देखते हैं उन आइडियाज़ का यूज़ करके कि हम बेटरली क्या कर सकते हैं। इसकी इंपॉर्टेंस क्या होती है, इसकी इंपॉर्टेंस होती है एक तो नया बिजनेस स्टार्ट कर लेंगे हम आइडिया से, कुछ प्रॉब्लम्स है उनके नए नए सॉल्यूशन सोचेंगे, ठीक है ना। इसका प्रोसेस क्या होता है, इसका प्रोसेस और स्टेप्स भी आते हैं, ठीक है, तो आप ध्यान से इसको सुन लेना। सबसे पहले इसका फाइंड द प्रॉब्लम। जब तक हमें प्रॉब्लम का नहीं पता होगा कि मार्केट में प्रॉब्लम क्या चल रही है तो हम सॉल्यूशन को कैसे देखेंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि क्या है कि ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल आजकल बहुत ट्रेंड में चल रहा है स्विगी और जोमेटो, तो आपको ये आइडिया मतलब ये एग्जाम्पल अच्छा लगेगा। तो क्या हो सकता है, जैसे कि एक एग्जाम्पल हो सकता है हमारा कि कोई भी हेल्दी मील जो है अब मिलना मुश्किल हो रहा है, कोई ऑफिस में वर्क करके शाम को घर आ रहा है, खाना नहीं बना रहा है, तो हम क्या कर सकते हैं, फूड सर्विस स्टार्ट कर सकते हैं अपनी, जिसमें हम हेल्दी या फिर घर का बना हुआ खाना दे सकते हैं, ठीक है। तो ये, ये प्रॉब्लम होगा और इसका एक सॉल्यूशन होगा जो कि हम बिजनेस आइडिया में कन्वर्ट कर सकते हैं। दूसरा हमारा हो जाएगा इसका रिसर्च एंड एक्सप्लोरेशन। अब क्या करेंगे, हमने जो भी आइडिया हमारा सोचा है, ठीक है, हम क्या देखेंगे, कॉम्पिटिशन देखेंगे मार्केट में कि क्या क्या कॉम्पिटिशन है उस चीज़ को लेके, हमारा जो आइडिया है वो कर भी पाएगा हेल्प या नहीं कर पाएगा, जो ट्रेंड चल रहे हैं आजकल वो ठीक है या नहीं है, मतलब कि कौन कौन सी टेक्नोलॉजी का इसमें यूज़ होगा, वो टेक्नोलॉजी अवेलेबल है या नहीं है, क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ है। तीसरा हमारा हो जाएगा ब्रेन स्टॉर्मिंग। ब्रेन स्टॉर्मिंग में क्या होगा कि हमारा जो गोल है, जो हम क्रिएट करना चाह रहे हैं, उसके हम देखेंगे कि वो फीजिबल भी है या नहीं है, ठीक है ना, कि जो हम भी हमारे मल्टीपल आइडियाज, अब देखो कोई भी प्रॉब्लम हो उसका एक सॉल्यूशन तो होता नहीं है, बहुत सारे सॉल्यूशंस होते हैं। अब हमने कोई ऐसा सॉल्यूशन देख लिया कि भाई हेल्दी खाना नहीं मिलता है लोगों को, हम क्या करेंगे एरोप्लेन से जो है ना उसको खाना दे के आया करेंगे, तो मतलब कि ऐसा हो जो रियल में हो सके, ठीक है, रियलिस्टिक हो।
अगला है हमारा आइडिया इवैल्यूएशन। आइडिया इवैल्यूएशन में हम क्या करेंगे, हम आइडिया को जो ना मार्केट में थोड़ा सा देखेंगे कि कौन-कौन से फैक्टर्स होते हैं मार्केट में। आप खुद बताइए जैसे कि मार्केट में, अ, ऐसा कोई प्रोडक्ट पहले तो नहीं है, हमारा प्रोडक्ट फीजिबल है या नहीं है, जो जो हमें रिसोर्सेज का यूज़ करना है अपने प्रोडक्ट को बनाने में वो है मार्केट में अवेलेबल रिसोर्स या नहीं है, ठीक है। और हमारा अगला होता है test and validation. Test and validation हम क्या करेंगे, कुछ लोगों की फीडबैक्स लेंगे या फिर स्मॉल यूनिट बनाएंगे, उसमें टेस्ट करके देखेंगे कि जो हम सोच रहे हैं वो ठीक है या फिर नहीं है, या फिर जो हमारा आइडिया है, ठीक है ना, वो सच में लोगों के प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा या फिर नहीं करेगा। अगला करेंगे हम रिफाइनमेंट एंड द डेवलपमेंट। अब हम क्या करेंगे, जो भी हमें फीडबैक मिलेंगे, बाई चांस हमें सारे फीडबैक बहुत अच्छे मिले, लोगों को पसंद आ रहा हमारा आइडिया, प्रॉब्लम भी सॉल्व हो रही है उनके लोगों की, ठीक है, जो भी हमने टेस्ट किया है अपना, तो हम क्या करेंगे उसको डेवलप करना शुरू करेंगे। हम ना अलग अलग स्ट्रेटेजी बनाएंगे अपनी कि हमें ऐसे करना है, एग्जीक्यूशन करेंगे उसका, ठीक है, रिसोर्सेज देखेंगे, सब चीज़ें। फिर लास्ट होता है हमारा इम्प्लीमेंटेशन। फाइनली जब मेरा आइडिया एक्शन में आ गया है, मैंने उसको अच्छे से बिजनेस में कन्वर्ट कर दिया है, अब मैं क्या करूँगी, प्रोडक्ट को डेवलपमेंट डेवलपमेंट कर दिया मैंने प्रो, प्रोडक्ट का, उसको मार्केटिंग में डालूंगी, ठीक है, मार्केटिंग करूंगी उसकी, और फिर क्या करूंगी, मेरे प्रोडक्ट अच्छे से चल जाएगा तो मैं बाद में क्या करूंगी, उसकी स्केल बढ़ाना शुरू कर दूंगी। पहले स्मॉल स्केल पे करूंगी बिजनेस, फिर लार्ज स्केल पे करूंगी, ठीक है। अगला टॉपिक है मेरा बिजनेस अपॉर्चुनिटी। बिजनेस अपॉर्चुनिटी क्या होता है, एक चांस होती है पैसे बनाने की, मतलब क्या करने की, इजीली। अब मैं हूँ, मुझे पैसा चाहिए, मुझे बहुत ज़्यादा पैसा कमाना है, मैं क्या करूँगी, बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ को ढूंढूंगी। मैं कहूँगी अबे यार मुझे क्या करना चाहिए, अपना खुद का बिजनेस बनाना चाहिए। आजकल तो पता क्या होता है, बच्चे पढ़ रहे हैं, बच्चों के दिमाग में बस यही की आइडिया चलता है, अबे यार नहीं यार पढ़ाई लिखाई से कुछ नहीं होने का यार, हमें क्या करना, मैं तो अपना खुद का बिजनेस खोलूंगा, मैं तो अपना खुद का बिजनेस खोलूंगा। तो वही है कि बिजनेस से डायरेक्ट क्या लगता है कि बस यार बिजनेस खोल लो, एक हम क्या करेंगे प्रॉफिट कमाएंगे बहुत ज़्यादा, लेकिन उसमें बहुत सारे चैलेंजेस भी होते हैं। जैसे कि अब हमने अपना बिजनेस तो स्टार्ट कर लिया, लेकिन हमें वो जो बिजनेस हमारा जब भी तो चलेगा जब हम लोगों को कुछ बेटर प्रोवाइड कराएंगे, कुछ एक नई चीज़ प्रोवाइड कराएंगे जो मार्केट में ना हो। इंपॉर्टेंस क्या होती है, importance of identifying business opportunity. जैसे कि बिजनेस अपॉर्चुनिटी हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि नए नए तरीके पता चलते हैं हमारे पास पैसा कमाने के, प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के और अपने कॉम्पिटिटर से कुछ बेटर करने का। कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है गुड बिजनेस अपॉर्चुनिटी की, एक तो क्लियरिटी होनी चाहिए, मतलब कि जो भी अपॉर्चुनिटी है हमारी वो क्लियर होनी चाहिए, वेल डिफाइंड सॉल्यूशंस होने चाहिए। रिलीवेंस, रिलीवेंस मतलब कि हम अपने कस्टमर्स को एक अच्छी वैल्यू प्रोवाइड कराना चाहते हैं, एक अच्छी वैल्यू का प्रोडक्ट प्रोवाइड कराना चाहते हैं, उनकी प्रॉब्लम्स को एक बहुत अच्छे तरीके से सॉल्व करना चाहते हैं, ठीक है। फीजिबिलिटी, फीजिबिलिटी यही है कि हमें ख्याली पुलाव नहीं बनाना है, हमें रियलिटी में जीना है और रियलिटी में ही हमें सॉल्यूशंस प्रोवाइड कराने हैं, ऐसी चीज़ सोचनी है जो हम सच में अचीव कर सकें। प्रॉफिटेबिलिटी, इसमें क्या होता है, हमें क्या करना है, जो भी हम बनाने वाला है उससे हमारा भाई ये भी है, इन्वेस्टमेंट भी करेंगे हम, तो हमें रिटर्न में भी कुछ मिलना चाहिए, प्रॉफिट भी मिलना चाहिए, थोड़ा ना बिजनेस हमारा डूब ही जाए। स्केलेबिलिटी यही है कि पोटेंशियल होनी चाहिए हमारे अंदर कि अभी हम छोटा बिजनेस स्टार्ट करें, बाद में आगे चल के अपने बिजनेस को ग्रो करेंगे और लार्ज स्केल पे अपने बिजनेस को बनाएंगे। अगला टॉपिक है हमारा how to find business opportunities. ठीक है, इसमें क्या होता है हमारा कस्टमर रिसर्च, मतलब कि कस्टमर्स के बारे में हम पता करेंगे कस्टमर्स को क्या चाहिए, कस्टमर्स को क्या नीड है, क्या क्या प्रॉब्लम्स वो फेस कर रहे हैं। फिर प्रॉब्लम हाइपोथेसिस, प्रॉब्लम हाइपोथेसिस में हम क्या करेंगे कि हम अपने बिजनेस से कैसे लोगों की प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं, हम ये आइडिया सोचेंगे। ठीक है, प्रोडक्ट हाइपोथेसिस, प्रोडक्ट हाइपोथेसिस में क्या होगा कि हम ऐसी सर्विसेज मतलब कि ऐसे आइडियाज को सोचेंगे जो लोगों की प्रॉब्लम्स को बहुत इजीली सॉल्व करते हैं, ऐसा प्रोडक्ट बनाएंगे basically. Market hypothesis, market hypothesis में क्या होगा कि हम चेक करेंगे कि हमारे आइडिया की डिमांड है भी मार्केट में या फिर नहीं है। ठीक है, प्रोडक्ट डेवलपमेंट, प्रोडक्ट डेवलपमेंट में क्या करेंगे, हम टेस्ट करेंगे अपने प्रोडक्ट को, अपने क्या अपनी सर्विस को, ठीक है, अपने प्लान क्रिएट करेंगे पहले, हम उसको फिर टेस्ट करके देखेंगे कि है भी मार्केट में मतलब कि बनाना इजीली या फिर ठीक है। अपॉर्चुनिटी आइडेंटिफिकेशन, अपॉर्चुनिटी आइडेंटिफिकेशन सब कुछ एनालाइज करके हम क्या करेंगे, बेस्ट अपॉर्चुनिटी को फाइंड करेंगे, ढूंढेंगे और बस। ये हमारे, ये मैंने आपको सारे समझा दिए हैं पॉइंट्स ऊपर डायग्राम की हेल्प से। तो आप जो है ना बीच बीच में आपको इसीलिए बोल रही हूँ कि आप नोट्स डाउनलोड कर लीजिए और एक एक बार ना जैसा आपको समझा रही हूँ तो आपने एक बार लाइन रीड कर लिया, आपको दोबारा ये सब्जेक्ट उठाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। आप बस एक बार समझते रहिए इसको, मैं समझा रही हूँ, आप एक बार खुद से रीड करते रहिए। क्योंकि हम क्या सोचते हैं कि हम सोचते हैं कि PDF notes तो हमें मिल ही जाएंगे या फिर मतलब टीचर तो पढ़ा ही रहा है यूट्यूब पे, वहीं से देख के पढ़ लेंगे। क्या होता है जब आप एग्जाम देने जाते हो तो आप फ़ोन में, अगर आप फ़ोन चला रहे हो तो ऊपर से मैसेज आ गया, नोटिफिकेशन आ गया, तो आप क्या करोगे, नोटिफिकेशन में लग जाओगे। अगर आपके हाथ में आपकी सॉफ्ट कॉपी होगी तो आप क्या करोगे, सॉफ्ट कॉपी में से एकदम एकदम मार्क करते रहोगे, एकदम एकदम रीड करके एकदम एग्जाम देने जाओगे। फ़ोन को आपको आप फ़ोन देखोगे ही नहीं तो आपको फ़ोन की याद ही नहीं आएगी, कुछ आप खोलोगे ही नहीं। अगला टॉपिक है हमारा management skills for entrepreneurs. Management skills क्या होते हैं? ऐसे स्किल्स जो हमारे अंदर चाहिए होती है, ऐसी एबिलिटी जो हमारे अंदर होनी चाहिए एक एंटरप्रेन्योर बनने के लिए और एक बिजनेस को रन कराने के लिए, स्टार्ट कराने के लिए। इसमें हमारी बहुत सारी स्किल्स होती है, जैसे कि planning, organising, leading, controlling resources like money, time and people. ठीक है, जैसे कि टाइम मैनेजमेंट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। Types of management skills according to Robert Katz. अब हम पढ़ेंगे कि टाइप्स ऑफ मैनेजमेंट स्किल्स कौन कौन सी होती हैं। ठीक है, बेसिकली इसके तीन इंपॉर्टेंट टाइप्स होते हैं।
इंपॉर्टेंट नहीं बोलेंगे, अकॉर्डिंग टू रॉबर्ट कैट्स बोलेंगे, ठीक है। एक तो होती है हमारी टेक्निकल स्किल। टेक्निकल स्किल्स क्या होती है? स्पेसिफिक नॉलेज होनी चाहिए हमें, जो भी हमारा पर्टिकुलर फील्ड है हमें उसके बारे में नॉलेज होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर हो तो आपको क्या होना चाहिए, सॉफ्टवेयर के बारे में सारी स्किल्स होनी चाहिए, आपको पता होना चाहिए अपने फील्ड के बारे में, ठीक है। फैक्ट्स पता होना चाहिए, टेक्नोलॉजी पता होनी चाहिए, टेक्निक्स पता होनी चाहिए। ह्यूमन स्किल क्या होती है? ह्यूमन स्किल हमारे अंदर जैसे कि इंटरेक्ट करना, दूसरों से कम्युनिकेट करना, और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है मेरे अकॉर्डिंगली, जो कि मैंने काफ़ी फेस भी किया है, कि हमें क्या करना है, लोगों के साथ वर्क करना है, क्योंकि लोगों के साथ काम करना सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट होता है अकॉर्डिंग टू मी, ठीक है। ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू। अगर आपको चार लोगों के बोल दिया जाए आपको चार लोगों के साथ काम करना है, अब आपको क्या करना है, चारों लोगों के अलग अलग राय, उन सबको देखना, उन सबको बोलना। अगर आप कुछ बोल दोगे तो सामने वाले को फिर पसंद नहीं आएगा कि अबे यार ये तो हमें ऐसे बोल रहा है, तो बहुत सारी मुसीबतें होती हैं, ठीक है। तो जैसे कि इसमें क्या होता है, हमारी लीडरशिप, टीम वर्क, जो कि मैं एग्जांपल दे रही थी आपको टीम वर्क का, कि टीम वर्क मेरे अकॉर्डिंग बहुत मुश्किल है भाई, और ये ही आना चाहिए आपको, दूसरों से वर्क कराना चाहिए। कॉन्सेप्चुअल स्किल, कॉन्सेप्चुअल स्किल में क्या होता है कि कितनी भी कॉम्प्लेक्स सिचुएशंस हो, हम क्या कर लेंगे, एनालाइज कर लेंगे, मतलब कि सोच लेंगे, उसमें अपना दिमाग चला के बहुत अच्छी स्ट्रेटेजी सोच लेंगे फ्यूचर के लिए। अब बहुत सारी मैनेजमेंट स्किल्स होती हैं, जैसे कि हमारी communication, leadership, time management, problem solving, financial management, delegation and decision making. तो अगला टॉपिक है हमारा वैल्यू क्रिएशन। वैल्यू क्रिएशन क्या होता है, ये रॉ मटेरियल्स को हम टर्न करते हैं किसी एक वैल्यूएबल और एक यूजफुल प्रोडक्ट में। फॉर एग्जाम्पल कोई फार्मर है, वो सीड्स को किस में कन्वर्ट कर देता है, फूड में। जैसे कि हमने बीज बोया, बीज से गेहूं, गेहूं एक तरीके का फूड ही तो हो गया ना हमारा, ठीक है। उसके बाद जैसे कि कोई कंपनी है, वो उसके पास नए नए आइडियाज होते हैं, तो ठीक है ना, वो आइडिया का यूज करके क्या बनाता है, सॉफ्टवेयर बनाता है, ठीक है। इसकी इंपॉर्टेंस क्या होती है, वैल्यू क्रिएशन की इंपॉर्टेंस ये होता है कि बिजनेस को ग्रो कराने में हेल्प रखता है, कंपटीशन को बनाए रखता है और बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप बना देता है कस्टमर में और हमारे बिजनेस में। अगला टॉपिक हमारा क्रिएटिंग एन एंटरप्राइज मॉडल, ठीक है। इसके कुछ स्टेप्स हैं, इनके बारे में आप लिख लेना, बहुत ईजी है, बहुत बार हम इन चीज़ों के बारे में बात कर चुके हैं। जैसे कि idea generation, research the market. पहले हम आइडिया सोचेंगे कुछ, ठीक है, फिर मार्केट में रिसर्च करेंगे उसके बारे में, फिर प्लान करेंगे अपने बिजनेस को, फिर फीजिबिलिटी देखेंगे कि ऐसा हो भी सकता है नहीं हो सकता है, फाइनेंसिंग देखेंगे पैसा है हमारे पास बिजनेस स्टार्ट करने के लिए नहीं है, ठीक है। टीम बिल्डिंग, एक टीम बनाएंगे जो मिलकर हम साथ करें, मतलब साथ काम करेंगे। मार्केटिंग, ब्रांडिंग करेंगे, ठीक है ना, फिर लॉन्च करेंगे और फिर कीप अप टू डेट, मतलब कि उसको इम्प्रूव करते रहेंगे, कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट्स करते रहेंगे, ठीक है। आप नोट्स नीचे आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में, PDF Notes है, आप प्लीज़ डाउनलोड कर लेना उनको, और अभी मैं पढ़ाती रहूंगी आपको और नोट्स में मार्क करते रहना। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन हमारा आया हुआ है, पूछा गया है, ठीक है। PYQs मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एंड PYQs आपको मिल जाएंगे ईजिली, और जो भी एक्स्ट्रा क्वेश्चंस होते हैं जो 2 मार्क्स में पूछे जाते हैं वो भी मैं आपको दे दूंगी।
तो अ सस्टेनेबल इंटरप्राइज मॉडल क्या होता है, पहले पहले हम वो देखेंगे, ठीक है। ये एक वे होती है मतलब कि एक बिजनेस को रन करने की, दिमाग में रखते हुए कि हमें क्या करना है, इन्वायरमेंट के साथ कुछ गलत नहीं करना है, मतलब कि इन्वायरमेंट के साथ भी अच्छे से रहना है, सोसाइटी के साथ भी और इकोनॉमी के साथ भी। मतलब कि हम बैलेंस करते हैं अपने प्रॉफिट्स को और अपने रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम एक ह्यूमन बीइंग है, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, अपने नेचुरल रिसोर्सेज को प्रोटेक्ट करना। तो हम बिजनेस ऐसे ग्रो करते हैं, अपने प्रॉफिट्स भी बनाते रहते हैं और अपने अपने नेचर को भी प्रोटेक्ट करके रखते हैं, अपने रिसोर्सेज को भी। अगला टॉपिक है हमारे strategy for a sustainable enterprise model. क्या क्या स्ट्रेटेजी होंगी, ठीक है। सर्कुलर इकोनॉमी मतलब कि वही हम ऐसे प्रोडक्ट बनाएंगे जो रीयूजेबल हो, रिसाइकलेबल हो और रिड्यूस करेंगे वेस्ट को। अगला है हमारा एनर्जी इफिशियंसी। एनर्जी इफिशियंसी का मतलब कि, कि हम क्या करेंगे, रिन्यूएबल एनर्जी को यूज करेंगे। सस्टेनेबल सप्लाई चेन मतलब कि ऐसे मटेरियल्स को यूज करेंगे या फिर ऐसे पार्टनर्स को अपने बिजनेस में लेंगे जो कि कैसे इको फ्रेंडली सप्लायर्स हो, मतलब कि इको फ्रेंडली प्रोडक्ट का यूज करें। कस्टमर एजुकेशन, कस्टमर एजुकेशन मतलब कि हम ट्रांसपेरेंट रहेंगे अपने कस्टमर्स के साथ, जिससे कि हमारा ट्रस्ट और ज़्यादा बना रहे। रिड्यूस इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट मतलब कि हम एमिशंस कम करेंगे, धुआं, ठीक है, पानी का कम यूज करेंगे, वेस्ट ज़्यादा नहीं करेंगे। अगला टॉपिक है हमारा Organizational Effectiveness. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए मैं बोलती हूँ नोट्स को बार बार। आप बोलोगे कि बार बार नोट्स को बोलती रहती हूँ, इसलिए क्योंकि आप इतना मार्क कर लेंगे ना तो अब एग्जाम में आप जा रहे हो पूरी यूनिट के बजाय आपने पहले पढ़ ली एक बार यूजन रिवीजन के वक्त आप क्या करेंगे, पूरी यूनिट के बजाय आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को एक एक बार रीड कर लेंगे, ठीक है। Organizational Effectiveness क्या होता है कि हम एक ऐसी कंपनी बनाते हैं, मतलब कि हमारी कंपनी अच्छे से वर्क कर रही है या नहीं कर रही है, अपने गोल्स को अचीव कर रही है या नहीं कर रही है, एक तरीके से टेस्ट होता है, ठीक है। हम देखते हैं कि जो जो हमारा प्रॉफिट हमने सोचा था वो प्रॉफिट हमें मिल रहा है नहीं मिल रहा है, हमारे कस्टमर सेटिस्फाई है नहीं है, मतलब कि ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है वो सही है हमारी ऑर्गेनाइजेशन की या नहीं है। इसके कुछ जो है ना हमारे मेजर्स होते हैं, कुछ की वेज होती हैं, हम कैसे मेजर कर सकते हैं Organizational Effectiveness. पहला गोल अचीवमेंट, हम देखते हैं कि जो हमारा हमने सोचा था टारगेट रिवेन्यू सोचा था हमने, मार्केट में शेयर सोचे थे हमने, वो सही हो रहा है हमारे नहीं हो रहा है, मतलब कि हमारा गोल अचीव हो रहा है मार्केट में या फिर नहीं हो रहा है। दूसरा एम्प्लॉय प्रोडक्टिविटी, जो हमारे एम्प्लॉयज हैं वो सही काम कर रहे हैं नहीं कर रहे, अपने टास्क जो उन्हें मिले हैं वो कंप्लीट कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं। हमारा कस्टमर सेटिस्फेक्शन, ये, ये हमारे जो हम जो प्रोडक्ट बना रहे हैं वो हमारे कस्टमर को पसंद आ रहा है नहीं आ रहा है, हम फीडबैक लेते हैं उनसे और रॉयल्टी देखते हैं कि वो हमारे प्रोडक्ट को यूज़ कर रहे हैं भैया नहीं, हमसे कोई गलती हो गई है, ठीक है। ऑपरेशनल इफिशियंसी, ऑपरेशनल इफिशियंसी में क्या होता है कि हम देखते हैं कि जो भी हमारे रिसोर्सेज है, जैसे कि हमारा टाइम है, मनी है, मटीरियल है, ठीक है ना, वो जो हम भी प्रोडक्ट जो यूज़ कर रहे हैं वो मतलब सब चीज़ें सही से हो रही है नहीं हो रही है, हम अपने रिसोर्सेज को अच्छे से यूज़ कर भी रहे हैं या नहीं कर रहे हैं।
अगला है हमारा last stakeholders, stakeholder satisfaction. Stakeholder satisfaction में हम क्या देखते हैं, हम देखते हैं जो हमारे ऑर्गेनाइजेशन है वो जितने भी हमारे स्टेक होल्डर्स हैं, मतलब कि एम्प्लॉयज़ हैं, ओनर हैं, हमारा इन्वेस्टर्स हैं, वो सब हमसे जो एक्सपेक्ट करते हैं वो हम फुलफिल कर पा रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। तो अब हम कुछ एक्स्ट्रा टॉपिक्स करने वाले हैं। आपकी यूनिट ख़त्म हो गई है, इसके सारे टॉपिक्स हमने ख़त्म कर लिए हैं। अब हम कुछ एक्स्ट्रा टॉपिक्स पढ़ेंगे जो एग्जाम्स में टू मार्क्स में पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। पहला है हमारा प्रोडक्ट Innovation. प्रोडक्ट Innovation में क्या होता है, कुछ नया प्रोडक्ट बनाना कुछ बेटर फीचर्स के साथ। Roles of innovation in developing entrepreneurship, इसमें होता है हम अनकरेज करते हैं बिजनेस आइडियाज़ को और बिल्ड करते हैं स्ट्रॉन्ग ब्रांड आइडेंटिटी को, ठीक है। इंटरप्राइज सस्टेनेबिलिटी, इसका मतलब होता है कि हमें क्या करना है, एक बिजनेस इस वे में चलाना है कि बहुत लंबे टाइम तक हमारा चलता रहे और इन्वायरमेंट को बिल्कुल हार्म ना करे। तो मैंने आपको सारे टॉपिक्स करा दिए हैं, पूरी यूनिट कवर करा दी है, सारे नोट्स प्रोवाइड करा दिए हैं, एक्स्ट्रा टॉपिक भी करा दिए, इंपॉर्टेंट और PYQ questions भी मैंने आपको दे दिए हैं। आपको डिस्क्रिप्शन में नोट्स मिल जाएंगे, नोट्स में आपको PYQ important questions भी मिल जाएंगे, आप उनको डाउनलोड कर लीजिए। और हम आपको सारे ईयर्स के PYQ questions और सारे क्वेश्चन पेपर्स भी प्रोवाइड कराएंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
हमारे के के स्टोर डॉट के के वर्ल्ड डॉट इन पर अनबॉक्स और न्यू प्रोडक्ट्स काफी क्रेजी लूट प्राइस पर मिल रहा है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।